आज से दो तिन साल पहले इस्टागराम पर इतना अच्छा व्यूज आता था भार से व्यूज आता था नए नए बंदे आते थे जुड़ते थे फोलो और इखटे होते थे मतलब एक तरीके से कहने का मतलब यह है कि आपका जो एवरे व्यूज होता था वो लगवक थाउजन तो थाउजन फाउजन यह तैन थाउजन तक नॉर्मल पीपल का चला जाता था था ठीक है अब तो के वली व्यूज उसका आ रहा है जिसके पहले से फोलोर अच्छे कहसे हैं या तो किसी के पचास हजार एक लाग इस तरीके से हैं तो उनका ठीक ठाक व्यूज आ रहा है ल मेरी वीडियो चलते चलते ही और अभी एक पोस्ट या फिर अप्लोड करो तो जीरो व्यूज देखने को मिलेगा लेकिन दो तीन साल पहले ऐसा नहीं था तो इसी चीज को सुधानने के लिए ना मैं आपको तीन चीजे बताऊंगा जिनको यूज कर गए आपको 2023 में अभी अप्लिकेशन पर नहीं जाना सारा काम आपको इस्टाग्राम से करना है बस यह है कि थोड़ा सा आपको अपनी बुद्धी लगानी पड़ेगी जो आपको बुद्धी है वो थोड़ी से लगानी पड़ेगी और जो में तीन चीजे इसमें बताने वाला वीडियो में वह आ आपको क्या करना है आपको अपने अकाउंट पर एक स्टोरी क्रेट करनी है चाहिए आपके 0 फोलोवर और फिर पहुत सारे फोलोवरों से कोई मतलब नियस्ट करने के बाद में आपको कोई भी पौपुलर लोकेशन अपनी स्टोरी में एड लाइनी है आप साइड में एक प्लेस की लोकेशन को एड़ कर दिया आप देख सकते हो और फिर एड़ करने के बाद में जब मैं मेरे को काफी देर हो गया लगबग 22 तेज घंटे जब मेरे को हुए तो मैंने जब इसका विउन साइट ओपन किया ना तो आप देखो स्टोरी के विउन साइट में नीचे की स साइड में तो मेरे सारे के सारे फोलोवर आ रहे हैं मतलब वे इंसान आ रहे हैं जिनोंने मेरी स्टोरी वोच की है ठीक है लेकिन एक ओप्षन उपर देखो यह लिखा हुए नहरू प्लेस यानि कि जो लोकेशन मैंने एड़ की ती तो उसका नाम आ रहा है नहरू प्लेस किन किन बंदों ने मेरी स्टोरी को वोच किया है उस उस लोकेशन की वैसेमेरि स्टोरी को किस नैवोच किया उन बंदों की शंक्या सक्ह tienes लिखे है अब तो 25 होगी होगी ठीक है यह सकीण विडू मैं ने पहली वना ली थी तो 20 यहां पर लिखी हुए यह तो इजो 20 बंद से जो मैंने अपनी स्टोरी में एड़ कुई है तो कहने का मतलब ही है कि अगर आपके follower है या फिर नहीं है आपको new account है या फिर old account है आपके चाहिए zero follower है भाई अगर आप अपने account पे story लगा देते हो और उसमें कोई भी पॉपुलर पैलेस या कोई भी पॉपुलर लोकेशन उसमें डाल लेते हो जैसे कि आपका ताजमैल हो गया आपका आक्षार धाम हो गया दिल्ली में चाननी चोग हो गया जमा मस्जिद होगी ठीक है इस तरीके से जो चीज यह famous होते है ना बहुत ज्यादा famous है popular locations अगर उनको आप अपनी story में add करते हो तो आपको भार से बहुत ज्यादा views देखने को मिलता है जैसे कि मेरे को मिलता है ठीक है और अगर आपके follower है तो follower तो आपकी story देखती है बाकी उस location से भी बहुत सारे बंदे आते हैं जब भी instagram पे real upload करने के लिए जाओगे तो आपको template यूज करनी है चाहे आप किसी celebrity की करो या फिर आप real वाले option पे click करके side में template को option आता है किसी के side में आयगा या फिर किसी को उपर आ सकता है side में देख सकते हो video चल रही है ठीक है तो इस तरीके से आप real पे click करके template को use कर सक सकते हो और उसको अपने account पे upload कर सकते हो आपको एडिटिंग करने की जुरू है ना ही आपको कोई भी trending song find करने की जुरू है ना ही कोई filter लागने की जुरू है और ना ही कोई ऐसी खास video बनाने की जुरू है ठीक है instagram आपको template use करने के बाद में सारी चीज खुद provide कर देता है filter वगएरा सब कुछ provide कर देता है trending audio वगएरा song वगएरा length reel की length कितनी जीए वो मतलब सब कुछ आपको maintain करके देगा आपको बस use template पे click करके और अपनी gallery में से videos वगएरा उसमें post करनी है यान import करनी है and उसके बाद में export कर देना है instagram आपको एक reel बना के देदेगा फिर आप उ लेगा यह सेम उस option की तरह है जैसे कि आपका instagram में एक remix option आया था ना दो तीन साल पहले एक चला था remix option किसी की reel को remix करके अपने account पड़ा लो तो आपको views देखने को मिलता है तो सेम उसी की तरह मान सकते हो आपको से easily new account पे या old account पे दोनों पे आपको thousand से ज़्यादा views मिल ज पोसिस करो कि आप use template पे click करके तब एक reel बनाओ and then उसको instagram पे upload करो तो आपको भार से बहुत अच्छा भी देखने को मिलेगा reach बढ़ेगी इससे आपका instagram account ग्रो होगा ठीक है अब थर्ड चीज में आपको क्या करना है आपको अपने account पे reel upload करते वक्त ना recommended on facebook वाला जो button होत जाएगी चाहे आपकी ID वहाँ है या फी नहीं उसको कोई मतलब नहीं है लेकिन facebook पे भी अब instagram की reel चलती है तो अगर आप इस button को on कर देते हो अपनी हर reel में तो आपकी जो reel है उसके बहुत ज्यादा chances बढ़ जाता है facebook पे और जब facebook पे आपकी reel चली जाएगी तो facebook से आपक recommended on facebook वाला तो आपकी जो reel है आपने upload की है वो facebook पे recommend होगी वहाँ से views आएगा reach बढ़ेगी और आपका stream account grow होगा ठीक है तो ये तीन तरीके जो मैंने बताए इनको लाके देखो दोस्तो 2023 में आपको भार से response 100% देखने को मिलेगा और आपका account 30 दिन में 100% grow होगा ठीक है